हेलो जी आज हम मनाने जा रहे हैं बिहारी अंडा करी तो उसके लिए मैंने पांच अंडों को बॉयल करके अच्छी दे छील लिया है अब एक चमच हल्दी का और एक चमच लाल मिच्ची का हल्का जालेंगे इसमें ऑईल जिसते क्या होगा तो मेरी हल्दी है वो अच्छेस प प्राइ कर लूँगा गरम ओल में अंडे को डालिए आपको अंडो को मीडियम फ्लेम पर ही प्राइब करना है तो देख सकते हैं मेरे अंडे अच्छे से फ्राइब हो गये तो अपने अंडों को हम निकाल लेंगे वाउ देख सकते हैं कितना अस्टेक्शर आया तो आईए आज हम बिल्कुई ऑथेंटिक तरीके से मनाएंगे बिहारी अंडा करी मिट्टी की मट्की के अंदर तोजी में डालूँगा लगबक सत्तर का एमल के लगबक देशी की पांच हाई लाइची दो तेश पत्तक डालूगा तोड़के मेरे अच्छे फूल गए है पॉप अप करेश्ट ब्लैक पेपर डालूँगा अब डालूगा चार बड़ी प्याज स्लाइस करें होड़े तो जी अच्छा से मारूँगा में इसके इंदर स्टर एक चमण डाले हम नमक जो हमारे प्याज को गलाने में करेंगा है और धकन लगा के हम इसको पकाएंगे लगबक तीन में दालूगा होल लैड चिली इसके अंदर एक फूल डालूगा जावित्री का आदर इंच डाल्ची डालेंगे पानी की मदद से हम इसका अच्छा था फाइन मालेंगे पेस्ट तो जी खड़े मसाले का दरदरा पेस्ट हमारा रेडी है अपनी प्याज चकर लिए अपनी एक चमत लाल मिर्च पाउडर अच्छा दरेंगे हम पुरे मसाले पोस्टर तो जी हर्ची मैंने मिक्स कर दिया है दकन लगाएंगे और जब तक बगाएंगे जब तक हमारी प्याज गलनी चाहते हैं यह अपनी करी को चेक करते हैं प्याज को हम खोल दी के खोश्बू आई तो जी प्याज हमारी गोटनी चाहलो हो गई है बड़ा चमा डालेंगे बढ़के हरा दनिया का इसको भी थोड़ा सौते करेंगे प्याज के साथ हम राणोंगों इसमें दो कप पानी अच्छा देंगे इसको मिस्टर तो जी इस दिश्ट में डालेंगे अपने प्राइब कर रहे हुए अंडे पांच अंडे मैं प्राइब करें थे वह मैं डाल दूंगा इसके अंदर इसको दूंगा अच्छा तस्टर और ढकन लगा के उसको पकाएंगे लगबग 5-7 लेड़ी आए करते हैं प्लेट वॉन अभी फूड़ी के स्टाइल में तो आज हमने आपको बनाकर दिखाई है बिहारी अंडा करी बिगर खटाई वाली तामाटर वाली बहुत ही अच्छी रेसीपी है एकदम हमने आपको ऑफ्टेंटिक तरीके से बनाकर दिखाईए बना सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यों वाचिंग